संग्रह पराँठा ब्रेकअप की भूमिका में लिखा है कि मुझे नई पीढ़ी, चाहे लड़के हों या लड़कियाँ, हमेशा बहुत आकर्षित करती रही है, लेकिन पुरानी पीढ़ी भी बहुत कुछ सोचने समझने के लिए प्रेरित करती है। मेरा क्षमा से सवाल था कि आज की नई पीढ़ी में उनकी आस्था का आधार क्या है। आज भारत दुनिया की महाशक्ति बनने का सपना देख रहा है। नीतिकार पाँच ट्रिलियन डॉलर की अर्थव्यवस्था बनने का दावा कर रहे हैं, लेकिन दूसरी ओर भारत में सांप्रदायिक तनाव कम नहीं बल्कि बढ़ता जा रहा है। क्या भारत की युवा पीढ़ी मौजूदा सांप्रदायिक माहौल में बदलाव लाने में समर्थ है? क्षमा शर्मा।
नई पीढ़ी दुनिया भर में परिवर्तन की वाहक रही है। इतिहास में जितने भी आंदोलन हुए हैं, उसमें उसकी अग्रगामी भूमिका है। सांप्रदायिकता को प्रतीकात्मकता या सिंबोलिज्म से नहीं लड़ा जा सकता, न ही इससे मुक्ति के लिए राजनीतिक दलों के भरोसे रहा जा सकता है। दलों का तो हाल ये है कि उन्हें हर हाल में चुनाव जीतना है, वोट चाहिए। सांप्रदायिकता से अगर सचमुच लड़ना है तो सबसे पहले अपने अंदर की सांप्रदायिकता से लड़ना होगा। इसमें हर कम्युनिटी में जो उदार मना लोग हैं, उन्हें अकेला छोड़ने के मुकाबले उनका साथ देना चाहिए। वे आज बहुत अकेले हैं और निशाने पर भी। सोचा तो ये गया था कि विज्ञान और तकनीक तमाम तरह के पिछड़े विचारों को दूर करेगी, मगर हुआ इसका उल्टा है। उदाहरण के तौर पर सूचना समाज और सोशल मीडिया चैनल्स की रात दिन की हाय हाय और किसी न किसी दल की पक्षधरता ने इसे बेतहाशा बढ़ाया है। अधिकांश दलों के हाथ सांप्रदायिकता बढ़ाने के खून से रंगे हुए हैं। प्रतियोगिता इस बात की हो रही है कि हमारी सांप्रदायिकता के मुकाबले तुम्हारी सांप्रदायिकता खराब है। इसलिए दलों के बनाए धोखे के जाल से बचना ज़रूरी है, क्योंकि दंगे फसाद में अक्सर निरपराध आम लोग मारे जाते हैं। कोई नेता शायद ही कभी मरता है। नई पीढ़ी को आज नहीं तो कल ये ज़रूर समझ में आएगा। वहीं से ऐसे मार्ग निकलेंगे जिनकी कल्पना स्वार्थी नेता और उनके गुर्गे कभी नहीं।